नमस्कार, Zindagi Bhar Jawan रहने की इस लेक्चर सीरीज़ में आज मैं लाया हूँ एक ऐसा रसायन जो कि वात वालों के लिए सबसे बेस्ट है। अगर आप वात प्रकृति के हैं, वात से जुड़ी आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी, और आप चाहते हैं कि ज़िंदगी भर एक ऐसा टॉनिक रहे जो मेरे वात को बचा के रखे, या भगवान ने मुझे वात प्रकृति का बना के रख दिया है, मैं जॉइंट पेन, कमज़ोर शरीर या कमज़ोर कम एनर्जी, ये सबसे परेशान हूँ, और कोई एक सेफेस्ट टॉनिक बोलो तो वो आज का टॉनिक रहेगा। चलिए आज के वीडियो में जानेंगे वो टॉनिक क्या है, उसके क्या-क्या गुण हैं, क्या-क्या काम करता है, वो टॉनिक खाने से क्या-क्या फ़ायदे होंगे और क्यों वात वालों के लिए वो सबसे बेस्ट टॉनिक में से एक है। आज हम जिस दवा की बात कर रहे हैं वो है यूफोरबिएसी फैमिली की एरंड। जी हाँ, अब फैमिली वैमिली छोड़ दें, आम बोलचाल की भाषा में कहें तो जिसे हम एरंड कहते हैं, कैस्टर कहते हैं। आपने जो पटरी होती है, पटरी के आसपास बहुत सारा उगा हुआ ये देखेगा, एरंड, रेडी या फिर कैस्टर, ऐसे इसके बहुत सारे नाम हैं। आयुर्वेद में इसे वातारी कहा है, मतलब वात के लिए बेस्ट है। और चरक संहिता सूत्र स्थान का चैप्टर नंबर 25 पढ़ेंगे ना, वृषम वात हराणाम करके एक शब्द आया है कि भाई शरीर को ताकत बढ़ाने वाली, शरीर की धातु तक, शुक्र धातु तक जाकर ताकत देने वाला, तो धातु तक जाकर वात को खत्म करने की जो ताकत है वो इसके अंदर है। इसके क्या क्या गुण हैं? इसके जो आयुर्वेद में गुण बोले हैं वो गुरु, स्निग्ध, तीक्ष्ण, सूक्ष्म बोले हैं। अगर आप इन गुणों के बारे में नहीं जानते और जानना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए। हर एक गुण मतलब गुरु गुण मतलब क्या, सूक्ष्म क्या, तीक्ष्ण क्या, उसके लिए और वो क्या क्या काम करते हैं, वैसे वीडियोस भी हम आपके लिए लेके आ सकते हैं। तो ये गुरु है मतलब ये नेचर में भारी है, स्निग्ध है, चिकनापन है। वात का क्या गुण है? वात हल्का है नेचर में और रूखा है, तो उसके लिए ये बहुत अच्छी दवा होगी। वात की कोई भी प्रॉब्लम है, क्योंकि वात की प्रॉब्लम में होता क्या है, रूखापन आ जाता है शरीर में, रूखापन और हल्कापन आ जाता है। जैसे ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपोरोसिस क्या है, वात की बीमारी है। या मस्कुलर डिस्ट्रॉफी क्या है, वात की बीमारी है। ड्राई स्किन वात की बीमारी है, ड्राई हेयर वात की बीमारी है, होंठ फटने लग जाना, ये सब वात डोमिनेंट बीमारियां हैं। तो ऐसे में हमें क्या चाहिए, चिकनी चीज़ चाहिए। और वात क्या है नेचर में, ठंडा है, तो वात का ठंडापन कम करने के लिए हमें गर्म चीज़ चाहिए। अब देखो नारियल का तेल भी चिकना है नेचर पे, पर वो उतना ज़्यादा फास्ट काम नहीं करेगा जितना अच्छा ये करेगा, क्योंकि नारियल का तेल नेचर में ठंडा है, पर एरंड जो है उसका नेचर या एरंड का जो तेल है वो नेचर में गर्म है। तो ये उष्ण स्निग्ध है, तीक्ष्ण है, ये फा फोड़ने फाड़ने का काम करने वाला है। साथ ही साथ सूक्ष्म है, ये इसका बहुत अच्छा बेनिफिट है और बहुत कमाल का बेनिफिट है। अब ये सूक्ष्म है तो ये फ़ायदा है कि आपके हर एक सेल के अंदर तक, या बोले ना कोने कोने में जाकर सफाई करना जिसको बोलते हैं, या कोने कोने तक जाकर काम करना, आपके शरीर के, आपके टिश्यूज़ के हर एक के अंदर अंदर तक जाकर काम करना, ये ताकत इस एरंड के अंदर या कैस्टर के अंदर होती है। इसका जो रस है वो मधुर कटु कषाय, ये रस बोला है, मीठा है, कटु मतलब तीखा, और कषाय कसैले टेस्ट का है, ठीक है, ये इसका रस हो गया। ये नेचर में गर्म होती है, जो कैस्टर या एरंड का जो तेल होता है, कैस्टर ऑयल मिलता है, या इसकी जो भी आप दवा लेंगे ये गर्म होता है नेचर में।
अब ये गर्म होता है और इसे खास करके जो नाभि के नीचे वाली बीमारियां हैं उसके लिए परफेक्ट दवा बोला है। मतलब नाभि के नीचे के जो सिस्टम है उसको अगर क्लीनिंग करनी हो, विरेचन करना हो, और आयुर्वेद में तो ऐसे बोला है बस्ती देने से पहले विरेचन दो, मतलब बॉडी सिस्टम क्लीन करके लो। नाभि के नीचे सभी सिस्टम, चाहे पुरुषों का वो जो जेनाइटल ऑर्गन हो या महिलाओं का हो, नाभि के नीचे जुड़ी जो कोई भी बीमारी याद आती है उसमें ये काम की रहेगी। वो चाहे फिर घुटना दर्द हो, चाहे पीसीओडी जैसी प्रॉब्लम हो या पुरुषों की ही क्यों ना प्रॉब्लम हो, उन सब में ये यूज़फुल होगी। कैसे, चलिए देखते हैं। सबसे पहले ये गर्म है नेचर में, उष्ण है, तो वात पे तो सबसे अच्छा काम करेगी। गर्म होने के कारण ये कफ को भी कम करेगी, थोड़ा पित्त बढ़ा के देगी पर चलेगा। पित्त वालों के लिए और भी बहुत सारे टॉनिक है, पर वात कफ वालों के लिए तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन होगा। ये शोथहर और वेदना शामक है, अर्थात आपको शरीर में सूजन आई है और पेन हो रहा है, आपको समझो घुटने में सूजन आई है और दर्द हो रहा है वात के कारण, या आपको जॉइंट में कहीं पे भी दर्द हो रहा है, मासिक धर्म आता है उस टाइम पे पेट पे बहुत ज़्यादा दर्द होता है, पेट में बहुत ज़्यादा मरोड़ होता है, क्रैम्प आता है। कई सारी जैसे चौदह पंद्रह साल की लड़कियां होती हैं और बोलती है कि बहुत इतना पेन होता है, हमें गोली खानी पड़ती है, हॉस्पिटल एडमिट होना पड़ता है। ऐसी सभी प्रॉब्लम में या जिनको भी दर्द की तकलीफ़ है, सूजन की तकलीफ़ है नाभि के नीचे और वात के कारण हो रहा है, तो आपको फिर ये इसका तेल वहाँ पे लोकल लगाने के लिए या हल्का गर्म करके वहाँ मालिश करने के लिए ज़रूर यूज़ करना चाहिए। तो कौन कौन सी वात के कारण बीमारियाँ हो सकती हैं जिसमें दर्द होता है? साइटिका का पेन याद आता है, जिन लोगों को साइटिका गदरसी है काम आ सकता है। कमर दुखने का दर्द है, कमर में बहुत ज़्यादा पेन होता है, कई सारी महिलाएं ऐसी कंप्लेंट करती हैं, या फिर जो लोग ऑफिस में बैठ के सिटिंग जॉब करते हैं और सिटिंग जॉब करने के कारण वो बोलते हैं कि यार बैक पेन बहुत होता है, बैक में स्टिफनेस बहुत होता है, उस टाइम पे ये ऐसे जो ऑयल होता है इसका डेली अगर आप हल्का गर्म करके मालिश करेंगे तो फ़ायदेमंद रहेगा। आमवात की जो कंडीशन होती है, खाना हजम ना होने के बाद, आमवात में तो ये बहुत अच्छी दवा है। आमवात में बॉडी को क्लीनिंग करने के लिए भी इसे बोला है। खाना हजम नहीं होता और बॉडी में पेन होता है तो इसको आप पी भी सकते हैं, या जहाँ जहाँ पेन होता है वहाँ लगाने के लिए आप मालिश के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। नसों का दर्द हम जिसको बोलते हैं ना कि नस में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है ऐसी कंडीशन में, या फिर जिनको स्किन डिसऑर्डर है और उनको शरीर में दर्द हो रहा है, जिसमें कि सोराइटिक अर्थराइटिस आ जाएगा कि सोराइसिस भी है और जॉइंट पेन भी हो रहा है, ऐसी सारी कंडीशन में मतलब स्किन में भी प्रॉब्लम हो रही है, उसके कारण अब धीरे धीरे जॉइंट पेन भी होने लग गया है, तब ये यूज़फुल होगा। यूरिक एसिड जिनका बढ़ा हुआ है या जिन महिलाओं को ब्रेस्ट में सीने में सूजन आ जाती है, ऐसी सारी कंडीशन में जिनको गैस के कारण सीने में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, वहाँ पे लगा के मालिश करने के लिए एरंड का तेल लगाना या एरंड तेल की मालिश करना बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। अब इंटरनल इसके क्या क्या फ़ायदे होंगे वो हम जान लेते हैं। वात शामक बल्य वेदना स्थापन, ऐसे शब्द आए हैं, मतलब वात की कुछ भी तकलीफ हुई है कम कर देगा, बल्य ताकत देने का काम करेगा, मतलब बीमारी होने पर भी यूज़फुल है, बीमारी ना होने पर भी टॉनिक के रूप में चाहिए तो इसे यूज़ कर सकते हैं। वेदना शामक, वात के कारण ही बॉडी में पेन होता है, तो शरीर में कभी भी जब आपको दर्द होने लग जाए, किसी बीमारी के कारण हो रहा हो, ऐसी सारी कंडीशन में एरंड का इंटरनल यूज़ करना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। वेदना स्थापन के साथ इसके लिए एक और शब्द आया है मेद्य, ये ब्रेन पर भी काम करता है। वात वालों के साथ क्या होता है, देखो उनका ब्रेन है ना हमेशा खटपट खटपट कुछ ना कुछ चालू रहता है, ज़्यादा विचार आना, ये वाली जो प्रॉब्लम है ना वो वात वालों के साथ ज़्यादा होती है। दिमाग में कुछ ना कुछ चले चालू ही रहता है, शांत नहीं होते, दिमाग शांत नहीं बैठता, ऐसी उनकी तकलीफ होती है कि कुछ ना कुछ चालू ही रहता है, ये कर लूँ वो कर लूँ, थोड़ा ये काम कर रहा हूँ, नहीं नहीं ये भी कर लेता हूँ, ये करना था वो करना था, ऐसे कुछ ना कुछ जिनका चालू रहता है उन सभी के लिए ये यूजफुल रहेगा। पैरालिसिस जैसी जब कंडीशन हो जाती है, चाहे वो अर्दित हो या फेशियल पैरालिसिस हो जिसमें मुंह ऐसा टेढ़ा सा हो जाता है उसमें, या फिर हाथ में या पैर में कहीं पे भी पैरालिसिस हुआ ऐसे में, या उस पैरालिसिस के कारण जो आपकी मसल्स हैं उस मसल्स का क्षय होते जा रहा है, जो मांस धातु है उसका क्षय होने लग गया है, जो वहाँ की मसल्स थी वो ख़त्म होने लग गई है, इस तरह की प्रॉब्लम में ये यूज़फुल रहेगा। पेन आपको बॉडी में कहीं पर भी हो रहा है किसी खास करके वात के कारण, तब आपको इंटरनल लेने में भी फ़ायदेमंद करेगा। और एक बीमारी में काम आएगा पैरालिसिस में, तो इसका यूज़ बोला ही है, और पैरालिसिस में आयुर्वेद में बोला है पक्षाघाते विरेचनम, विरेचन करो, पेट साफ करते जाओ, पैरालिसिस का ये ट्रीटमेंट आयुर्वेद में बोला है। और विरेचन करने वाले में जो भी स्नेह है, जो भी चिकनी चीज़ें हैं, उसमें वाग्भट ऋषि एरंड तेल को सर्वश्रेष्ठ बोलते हैं। तो भाई पक्षाघात हुआ है उसमें एरंड तेल पी के आप बॉडी की क्लीनिंग करते जाओ, फ़ायदेमंद है। एरंड तेल से जो बॉडी क्लीन होती है उसमें वीकनेस भी नहीं आता, ये एक फ़ायदेमंद है। एक और बीमारी में यूजफुल होगा, कौन सा? पार्किंसन, कंपवात, जिसमें बॉडी ऐसे ऐसी पूरी शेक होने लग जाती है, हाथ पैर ऐसे ऐसे पूरे हिलते चले जाते हैं, इस तरह की जो कंडीशन है उसमें भी ये यूजफुल रहेगा। या उम्र बढ़ने के कारण जिनका मल बहुत कड़क होने लग जाता है, उम्र बढ़ने के कारण बहुत ज़्यादा वायु होती, गैसेस होती, सिक्सटी के बाद वाली जो प्रॉब्लम चालू होती वात की, ऐसे में कोई चिकनी चीज़ चाहिए, या जो बोलते हैं ना मल बहुत कड़क आ रहा है, वो आधे से एक चम्मच एरंड का तेल लेंगे तो मस्त रहेगा। उष्ण गर्म होने के कारण इसका एक फ़ायदा है कि भूख लगने में मदद करेगा। वात वाले जिनकी भूख कभी स्टेबल नहीं रहती, कभी बहुत भूख लगती, कभी लगती नहीं, तो उसमें फ़ायदा रहेगा। तीक्ष्ण गुण होने से ये क्या करेगा, आपकी जो बॉडी में कृमि हुए हैं, वर्म्स का इन्फेक्शन है, उन वर्म्स को मार के शरीर से बाहर निकालने में ये फायदेमंद रहेगा। स्निग्ध है नेचर में, तो ये पेट की सभी बीमारियां जिसके कि पेट में रूखापन आ जाता है, या जिनको बहुत ज़्यादा ब्लोटिंग होती है, गैस होती है, जिनका पेट ठीक से साफ नहीं होता, मल अच्छे से नहीं निकलता है, इस तरह की तकलीफ़ है, या मल बहुत ज़्यादा कड़क आता है और इतना मल कड़क हो जाता है कि उसको हाथ से निकालना पड़ता है, मल कड़क होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा नीचे से गैसेस भी निकलती है, ऐसी सारी तकलीफ़ों में ये यूज़फुल रहेगा। जिनको ये तकलीफ़ होती है ना, पेट में बहुत गोला जैसे हो रहा है, या फिर जो बोलते हैं कि मेरे लीवर के साइड में बहुत ज़्यादा पेन होता है, स्प्लीन की प्रॉब्लम है, ऐसी पेट की सभी प्रॉब्लम में आपको ये यूज़फुल रहेगा। इसे इंटरनल लेना रहेगा तो कैसे ले सकते हैं कि भाई गर्म पानी के अंदर, या जो लोग बहुत बार जिनको चाय पीने की आदत होती है, चाय पीने से जिनको कॉन्स्टिपेशन होता है, तो वो चाय के अंदर एक चम्मच या आधा चम्मच एरंड तेल डाल के, दो चुटकी सूंठ डाल के उसके साथ ले सकते हैं चाय के साथ, तो भी ये चाय का नुकसान नहीं होने देगा। और चाय पीने से जिनको कॉन्स्टिपेशन होता है उनका ऐसे आराम से पेट साफ करने में मदद कर देगा, या गर्म पानी के साथ भी आप इसे ले सकते हैं। कास श्वास की प्रॉब्लम, श्वास रेस्पिरेटरी ट्रैक की बीमारी में ऐसे लोग जिनको कि पेट साफ नहीं होता या स्किन की बीमारी है, ऐसे लोग जिनको पेट साफ नहीं होता और पेट साफ ना होने के कारण जिनको श्वास की बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, श्वास रोग की चिकित्सा में भी पढ़ेंगे तो वो क्या बोलते हैं, अनुलोमन करने वाली औषधियाँ लो जो कि गर्म हो नेचर में, वात कफ को कम करे। एरंड वात कफ को कम करता है, अनुलोमन करता है, गैस वैस को ठीक से फिर से अपने काम पे लगा देता है, वात को मतलब काम पे लगा देता है। तो हो गया, श्वास की सभी बीमारी में आपके लिए यूज़फुल है। ऐसे लोग जो बहुत कमज़ोर हैं, दुबले हैं, पतले हैं या जिनका पेट साफ नहीं होता, उन सब के लिए ये एरंड बहुत यूज़फुल दवा रहेगी। यूरिन होते समय जिन्हें बहुत ज़्यादा दर्द होता है उनके लिए यूज़फुल रहेगा। वृक्ष स्निग्ध है तो किसके लिए फ़ायदेमंद रहेगा? उष्ण है, महिलाओं के लिए कई गुना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। पुरुषों के लिए भी बहुत अच्छी दवा है, पर महिलाओं के लिए तो और कई गुना ज़्यादा फ़ायदेमंद दवा है। क्यों? क्योंकि ये उनके मासिक धर्म से जुड़े हुए जो कुछ भी प्रॉब्लम है, खास करके पतली महिलाएं हैं, दुबली पतली महिलाएं हैं, उनके लिए बहुत अच्छा होगा। बहुत सी पतली महिलाएं होती हैं या हिस्टेक्टोमी कर दिया गया है, बहुत ज़्यादा गैसेस की तकलीफ होती है, मासिक धर्म आने पे पेन होता है, ऐसी सारी कंडीशन में ये आपके लिए यूज़फुल है। ये ये गर्भाशय का शोधन भी करके देता है। तो पीसीओडी जैसी जो कंडीशन होती है या ट्यूब ब्लॉकेज जैसी कंडीशन में भी, या कोई ऑब्स्ट्रक्शन के कारण आपको मासिक धर्म नहीं आता है, या जो ओवम है वो ठीक से उसका रैप्चर नहीं होता है, ये ऐसी जिन महिलाओं को प्रॉब्लम होती है, या जिनको आप बल्कि यूटेरस है, इस तरह की प्रॉब्लम है, उन सारी कंडीशन में ये यूज़फुल रहेगा। और महिलाओं के आयुर्वेद में 20 तरह की योनि रोग बोले हैं जो उनके गर्भाशय या योनि द्वार से जुड़ी हुई जो संबंधी होती हैं, उन सारी की सारी कंडीशन में उनके लिए ये फायदेमंद। स्किन डिसऑर्डर में जब बॉडी पेशेंट बहुत कमजोर रहता है और उसको बॉडी की क्लीनिंग करने की जरूरत पड़ती है, तब ऐसे में एरंड की औषधि या एरंड का तेल हम पीने के लिए पेशेंट को देते हैं। पेट साफ करने के लिए जो इसकी मात्रा दी जाती है वो बीस से पचास एम एल तक की दी जाती है। आप डायरेक्ट ना खा के इसका एक ना मस्त बनाया हुआ प्रिपरेशन आता है एरंड पाक, वो आप खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए एक चम्मच के आसपास रोज़ सुबह खाली पेट यूज़ कर सकते हैं। उसमें और बाकी सारी औषधियाँ भी होती हैं, तो सारे के सारे फ़ायदे आपको इसमें मिल जाएंगे। या एरंड मुलादी काढ़ा, एरंड सप्तक कषाय, इस तरह के भी लिक्विड भी आते हैं जो कि पीने के लिए सुबह यूज़ किया जा सकता है। या एरंड की मूल, एरंड का जड़ भी मिलता है, उस जड़ को दूध में डालकर उबाल के सुबह खाली पेट पिएँ तो भी ये एरंड के सारे के सारे जो फ़ायदे हैं वो आपको मिल जाएंगे। कई लोगों को एरंड तेल लेने से पेट में मरोड़ या कुछ तकलीफ होती है, मतलब पित्त डोमिनेंट वाले जो कुछ होंगे तो वो एरंड का तेल या तो दूध के साथ ले या एरंड ना लेकर अगर आप पित्त डोमिनेंट है तो दूसरी चीज़ ले। तो शुक्र धातु पे काम करने वाली, रक्त धातु पे काम करने वाली, मेद पे, मज्जा पे, इतनी सारी धातुओं पे काम करने वाली ये कमाल की दवा है जो बीमारी भी खत्म करती है, लंबे समय तक यंग भी बना के रखती है। वात प्रकृति के खास करके वात कफ दोनों चलेगा, पर वात वाले हैं तो विशेष रूप से उनको अपनी लाइफ में बाकी सभी दवाइयों के मुकाबले ये दवा यूज़ में ज़रूर लाना चाहिए। खाने में एरंड पाक जो जैसा टॉनिक बनता है, मिला बना बनाए मीठा मीठा भी लगता है, वो खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तेल के रूप में एक चम्मच पेट साफ करने के लिए दूध के साथ, या चाय में सूंठ के साथ डाल के, सौंठ के साथ ले सकते हैं पेट साफ करने के लिए, ये फॉर्म में हो जाएगा। इसका मूल जो मिलता है या एरंड मूल, इसकी जो जड़ मिलती है उसको दूध में उबाल कर दो ग्राम के आसपास तक डाल के वो उबाल कर दूध पीने के लिए सुबह खाली पेट ले सकते हैं। ये सारे आपके फ़ायदे हो गए। कहीं पेन हो रहा है तो वहाँ लगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। पहले के वैद्य क्या किया करते थे कि जो हर दो दो महीने में ना बॉडी क्लीनिंग करने की परंपरा थी कि कुछ होना हो दो महीने में एक बार बीस या तीस एम एल एरंड तेल ले लो, चार छः बार या आठ बार मोशन हो गया और बॉडी की शुद्धि हो गई। इस तरह की परंपरा रखी थी। तो इससे क्या होता था, बॉडी में टॉक्सिन्स इकट्ठा ही नहीं होने देते थे। पहले ऐसी परंपरा थी, आज तो ख़त्म हो गया। पहले महाराष्ट्र में तो छोटे बच्चों को भी एरंड का तेल आधा चम्मच, एक चम्मच, एक दो महीने में एक बार पिला के उनका पूरा जो पेट होता था, क्योंकि बच्चों को सबसे ज़्यादा कृमि होने की प्रॉब्लम होती है, तो पूरा पेट उनका साफ कर दिया जाता था। सुश्रुत ऋषि ने इसे वयः स्थापना कहा है, मतलब भाई आपको लंबे समय तक ये टिका के रखेगा, आपके शरीर को जवान बना के रखेगा। साथ ही योनि शुक्र विशोधनम कहा है, महिलाओं का गर्भाशय शुद्ध करना हो, पुरुषों की शुक्र धातु के अंदर कोई खराबी आई हो उसको क्लीन करना हो, उनके लिए परफेक्ट है। तो वात प्रकृति के ऊपर हमने वीडियो डाला था। वात वाले आप में से जो भी हमारी प्लेलिस्ट में हैं या हमारे सब्सक्राइबर हैं, आपके लिए आज का टॉनिक एरंड, इसका प्रयोग आप अपनी लाइफ में जरूर कीजिए। एक परफेक्ट रसायन जो कि वात वालों के लिए विशेष करके बना है। तो ये तो था रसायन सीरीज का आज हमारा एक और वीडियो। इसका बहुत सारे लोग ऑयल भी लगाते हैं सिर में लगाने के लिए, जिनको हेयर फॉल वॉल होते रहता है वात के कारण, मतलब जिनका जो जिनका हेयर फॉल होते रहता है वात के कारण, जिनको ड्राई स्किन की तकलीफ है या ड्राई हेयर की तकलीफ है, ऐसे लोग इसको हफ्ते में एक या दो बार इसका ऑयल सिर पे लगाने के लिए भी ले सकते हैं। बहुत अच्छा है। ड्राई स्किन वात रिलेटेड अगर हेयर या स्किन की प्रॉब्लम है तो सिर पे और लोकल लगाने के लिए भी इसका आप यूज़ कर सकते हैं। इससे जुड़े कुछ सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप जो कमेंट किए रहेंगे उस कमेंट के आधार पर ही हम अगला वीडियो लाके आपके सारे डाउट क्लियर करने में आपकी मदद करेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।